Welcome to Carb academy. और आज की क्लास में क्लास नौवीं का Ganit Prashnawali 2.4 को हम लोग सॉल्व करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट है प्रश्नावली। यदि आप इस प्रश्नावली को बना लेते हो तो आपके एग्जाम में सबसे ज़्यादा जो प्रश्न पूछे जाते हैं Prashnavali 2.4 से ही पूछे जाते हैं। तो बहुत ही अच्छे से इसको हम समझाने की कोशिश करेंगे, आप लोग ध्यान से देखिएगा, सारे क्वेश्चन आप लोग को समझ में आएगा, एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आप लोग को नहीं आने वाला। ठीक है, पहला प्रश्न है कि उपयुक्त सौर समीकाओं को प्रयोग करके निम्नलिखित गुणनफल ज्ञात कीजिए। देखिए, सौर समीकाओं का प्रयोग करके यहाँ पर गुणनफल ज्ञात करना है, तो आप लोग को मैंने कुछ फार्मूला सूत्र बताया था, यदि उस सूत्र को याद किए होंगे तो आप लोग को बहुत ही अच्छे तरीका से बन जाएगा। मैंने इंट्रोडक्शन में ही बता दिया था। यदि आपने नहीं भी देखा है तो कोई बात नहीं, हम यहाँ पर सारे फार्मूला को लिखते चलेंगे, आपको समझाते चलेंगे। ठीक है, समझ में आ गया? तो आइए सबसे पहले एक फार्मूला यहाँ पर बताएंगे आप लोगों को कि मान लो कि a प्लस बी है, ठीक है, a प्लस बी है और यहाँ a प्लस बी है, ठीक है, a plus B a plus B, बीच में क्या है, गुना का साइन है। अब इसको गुना करना है, कैसे करोगे? तो देखो, गुना करने का तरीका होता है कि a को लेंगे, इस a को लेंगे और इस पूरे से करा देंगे। A को मैंने लिया, इस पूरे से कराएंगे, a प्लस बी हो जाएगा। अब प्लस बी लेंगे, हमने ले लिया और इस पूरे से गुना करा देंगे, a प्लस बी हो गया। अब देखो, a को a से करेंगे, a स्क्वायर हो जाएगा, a को b से करेंगे, ए बी हो जाएगा, बी ए को गुना करोगे तो बी ए कहो चाहे ए बी कहो, बात बराबर है, तो यहाँ पर ए बी हो गया। बी और बी से करेंगे तो बी स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको जोड़ दो, ए स्क्वायर जो कहते हो, ए बी और ए बी दोनों प्लस में है, दोनों को जोड़ेंगे तो टू ए बी हो जाएगा, अब प्लस बी स्क्वायर। ये देखो हमारा बन गया। जस्ट ऐसे ही प्रश्न संख्या एक का सारे क्वेश्चन करना है और प्रश्न संख्या दो को भी इसी तरह से करना है। तो अब आप लोग को तो बातें समझ में आ गई होगी कैसे बनने वाला है। तो आइए सबसे पहले क्या करेंगे, लिखेंगे यहाँ पर Solution. यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले लेंगे x को, x को मैंने ले लिया और इस दोनों से गुना कराएंगे तो x प्लस ये दस हो गया, ठीक है। प्लस चार लेंगे, मैंने प्लस चार ले लिया, इन दोनों से गुना करा देंगे तो x प्लस ये दस हो गया, ठीक है। अब देखो x को x से करेंगे तो x स्क्वायर हो गया, x को दस से करेंगे ये दस एक्स हो गया, चार को एक से करेंगे ये चार एक्स हो जाएगा, चार को दस से करेंगे ये चौदह हो जाएगा, चौदह नहीं चालीस हो जाएगा, ठीक है, चार दहा चालीस, ठीक है। अब देखो एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर, दस और चार एक जैसा है दोनों, दस एक्स और चार एक्स को जोड़ेंगे ये चौदह एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब प्लस चालीस है तो ये चालीस, ये देखिए हमारा आंसर हो गया। समझ में आया? बहुत ही आसान है, आप ध्यान से बस बनाओगे बन जाएगा, ठीक है। प्रश्न संख्या इसका दूसरा देखो, पहला का दूसरा क्या है, एक्स प्लस आठ, एक्स प्लस आठ और एक्स माइनस दस है, ये हमारा प्रश्न है। अब इस प्रश्न को बनाओ, बहुत ही आसान है। सबसे पहले क्या करेंगे, देखो ध्यान से देखो, एक्स लेंगे, इस एक्स को लेंगे और इस दोनों से मल्टीपल करा देंगे, यानी गुना, एक्स माइनस दस हो गया, प्लस आठ को लेंगे, प्लस आठ को लेंगे, इन दोनों से गुना करा देंगे, एक्स माइनस दस हो गया, ठीक है। अब देखो एक्स को एक्स से करेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, एक्स को माइनस दस से करेंगे ये माइनस दस एक्स हो जाएगा। अब आठ को एक्स से करेंगे प्लस आठ एक्स हो जाएगा, आठ को माइनस दस से करेंगे ये अस्सी हो गया, ठीक है। समझ में आया? अब चलो ये एक्स स्क्वायर माइनस दस एक्स में से आठ एक्स जाएगा, कितना आएगा माइनस टू एक्स। क्यों? क्योंकि माइनस और प्लस माइनस होता है। मैंने दस में से आठ को घटाया, लेकिन बड़ा का साइन है ना तो वही लिखना पड़ेगा। अब माइनस अस्सी है तो अस्सी, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। समझ में आ रही बातें, कोई दिक्कत नहीं है किसी को। चलो तीसरा देखते हैं। तीसरा है तीन एक्स प्लस चार, तीन एक्स प्लस चार और तीन एक्स माइनस पाँच है, ठीक है। अब इस प्रश्न को बनाना है। देखो जितना अच्छे से मल्टीपल करोगे उतना अच्छे से आप बना पाओगे क्वेश्चन को, ठीक है। सही से मल्टीपल करो, सही से जोड़ करो, सही से घटाओ करो, आपका आंसर एक्यूरेट सही ही आएगा, ठीक है। चलो थ्री एक्स लेंगे, इन दोनों से गुना करा देंगे। ये थ्री एक्स मैंने लिया, इन दोनों से गुना कराया तो थ्री एक्स माइनस पाँच हो गया। प्लस चार लेंगे, इन दोनों से गुना करा देंगे तो ये होगा थ्री एक्स माइनस पाँच, ठीक है। अब यहाँ देखो तीन तीन से गुना करेंगे नौ हो जाएगा, एक्स और एक्स से करेंगे nine x square, three x को थ्री एक्स से करेंगे नौ एक्स स्क्वायर हो गया। ये प्लस है और माइनस है तो माइनस हो जाएगा। तीन एक्स से और पाँच से करेंगे ये पाँच पाँच तिहाई पंद्रह एक्स हो जाएगा, प्लस चार को तीन से करेंगे ये बारह एक्स हो जाएगा, चार को माइनस पाँच से करेंगे पंचौ का बीस हो जाएगा, ठीक है।
अब देखो नौ एक्स स्क्वायर माइनस और प्लस, प्लस माइनस क्या होता है माइनस, पंद्रह में से बारह जाएगा तीन आएगा, बड़ा का साइन माइनस है तो माइनस लिख देंगे, ठीक है। कोई दिक्कत है किसी को? देखो माइनस और प्लस माइनस हो गया तो पंद्रह में से बारह जाएगा तीन, बड़ा का साइन माइनस था तो हमने माइनस लिखा, अब माइनस बीस है तो माइनस बीस, ये हमारा आंसर, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं किसी को? है क्या दिक्कत? किसी को लग रहा है तो बताओ, किसी को दिक्कत है? बहुत आसान है, बहुत आसान, सारे क्वेश्चन ऐसे ही बनने वाला है, ठीक है। बस आप ध्यान से देखो, आप एक बहुत ही सही जगह पर आ चुके हो, आपको टेंशन लेने की जरूरत है ही नहीं। नाइन का मैथ बहुत ही ज़बरदस्त तरीका से आप लोग को मैं पढ़ाने वाला हूँ, आपको एक भी रुपए का टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। बहुत ही अच्छा से पढ़ाएंगे। जिनको ऐप पर पढ़ना है Carb academy ऐप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, या इस नंबर पे कॉल करके सर से बात कर लो कैसे हम पूरा ऑल कोर्स पढ़ें मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में। जिनको पढ़ना है ऑल सब्जेक्ट चार सौ निन्यानवे रुपये में एक साल के लिए, वो कॉल करें या जा कर के क्लास आप प्ले स्टोर से Carb academy ऐप डाउनलोड करके, Carb academy मतलब जो चैनल पर पढ़ रहे हो ना वही चैनल का डाउनलोड करो, डाउनलोड करके वहाँ से आप पढ़ सकते हो, ठीक है। चलो चार नंबर देखो, ज़्यादा बात नहीं करेंगे। वाई स्क्वायर प्लस तीन बटा दो और ये वाई स्क्वायर माइनस तीन बटा दो, ये प्रश्न है, ठीक है। चलो अब इस प्रश्न को बनाना है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले क्या करेंगे बोलो, सबसे पहले क्या करेंगे, वाई स्क्वायर लेंगे और इन दोनों से गुना कराएंगे। मैंने वाई स्क्वायर लिया, ये वाई स्क्वायर माइनस तीन बटा दो हो गया, प्लस तीन बटा दो मैंने लिया, इन दोनों से गुना कराएंगे, वाई स्क्वायर माइनस तीन बटा दो हो गया, ठीक है। अब यहाँ देखो वाई स्क्वायर को वाई स्क्वायर से करेंगे, वाई के पावर चार हो गया, माइनस वाई स्क्वायर से तीन बटा दो से करेंगे, तीन बटा दो वाई स्क्वायर हो जाएगा, प्लस इनको करेंगे तो तीन बटा दो वाई स्क्वायर हो जाएगा, तीन तीन को गुना करेंगे नौ, दो दो को करेंगे ये चार। अब यहाँ देखो ये माइनस है प्लस है, दोनों बराबर है ना, तो दोनों कट जाएगा, क्या बचेगा आपका वाई के पावर चार माइनस नौ बटा चार, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया? किसी को कोई डाउट है? नहीं ना? चलो एक क्वेश्चन बच गया, यहाँ पर मैं उनको सॉल्व कर देता हूँ। पाँच नंबर, पाँच नंबर क्या है, तीन माइनस दो एक्स और तीन प्लस दो एक्स, तीन प्लस दो एक्स, ये हमारा प्रश्न है, ध्यान से देखिएगा।
तीन को लेंगे, इन दोनों से गुना कराएंगे, तीन प्लस दो एक्स माइनस दो एक्स को लेंगे, दोनों से गुना कराएंगे, तीन प्लस दो एक्स, ठीक है। अब देखो तीन को तीन से करेंगे नौ, तीन को दो से करेंगे छः एक्स, माइनस दो एक्स को तीन से करेंगे माइनस छः एक्स, माइनस दो एक्स को दो से करेंगे माइनस प्लस माइनस चार एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से देखो ये नौ तो नौ ही रहेगा, ये माइनस है प्लस है दोनों क्या होगा कट जाएगा, ये माइनस फोर एक्स स्क्वायर है तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर, ये हमारा आंसर हो गया। तो प्रश्न संख्या एक जो था ना हम लोग का कंप्लीट हो गया। मैं उम्मीद करता हूँ कि प्रश्न संख्या एक में आप लोग को एक भी दिक्कत नहीं आया होगा। यदि प्रॉब्लम आ रहा है तो आप ज़रूर मेरे को बताएं, ठीक है। चलिए अब प्रश्न संख्या दो को देखते हैं। प्रश्न संख्या दो है कि सीधे गुणा किए बिना निम्नलिखित गुणनफलों का मान ज्ञात कीजिए। मतलब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन का मतलब है कि आपको डायरेक्ट 103 और 107 से ऐसे आप लोग गुना करते हो ना, कि 103 गुना 107 से गुना करके आप आंसर लिख देते हो, लेकिन यहाँ पर वैसे नहीं करना है। यदि एग्जाम में आएगा और ऐसे लिख करके तो आपको कैसे बनाना होगा, वही हमारा ए प्लस बी और इंटू ए प्लस बी के फार्मूला पर बनाना होगा, तब आपको नंबर मिलने वाला है। अब ये सोचेंगे कि इन दोनों को गुना करके डायरेक्ट आंसर लिख दे नंबर मिल जाएगा, बिल्कुल नहीं मिलेगा। आपको क्या करना होगा, इसको एक्सप्लेन करना होगा। कैसे करेंगे, एक बताएंगे सीख जाओगे। देखो 103 है ना, एक बात बताओ यहाँ पर रफ में 103 के बदले 103 के बदले मैं 100 प्लस तीन लिख सकते हैं क्या? दोनों को जोड़ेंगे 103 आ जाएगा। तो हम क्या करते हैं, इसको एक्सप्लेन करके बनाना है। तो 100 को, ठीक है, 100 को हम 100 और प्लस तीन लिख दिए, कोई दिक्कत? बीच में गुना का साइन है तो गुना का साइन लगा देंगे। 107 को भी मैं 100 प्लस सात लिख सकता हूँ क्या? बिल्कुल, कहोगे सर लिख सकते हो। अब जब मैंने ऐसे कर लिया तो आपको मैंने यहाँ पर ये फार्मूला पढ़ाया था ना अभी, ये वाला, ये बीच में गुना होता है, ये वाला क्या करेंगे, इसको लेंगे इससे गुना, फिर इसको लेंगे इससे गुना, वही काम यहाँ पर भी हम कर लेंगे। आइए, बहुत ही आसान है। 100 को लेंगे, 100 को लेंगे, इन दोनों से गुना करा देंगे तो क्या है, 100 और प्लस सात है, ठीक है। फिर प्लस तीन को लेंगे और इन दोनों से गुना कर देंगे, 100 और प्लस सात, ठीक है। अब इसको करो, 100 को 100 से करेंगे तो एक पर देखो दो जीरो दो जीरो, एक पर कितना जीरो होगा, चार जीरो, प्लस 100 को सात से करेंगे ये सात सौ हो जाएगा, तीन को सौ से करेंगे ये तीन सौ हो जाएगा, तीन को सात से करेंगे इक्कीस सौ हो जाएगा। ये देखो इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, दस हज़ार है और सात सौ और तीन सौ एक हज़ार, यानी ग्यारह हज़ार, ग्यारह हज़ार कितना हो जाएगा इक्कीस, ग्यारह हज़ार इक्कीस हो जाएगा। सबको जोड़ लो, आप जाइए रफ में और जोड़ करके देखिए आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। आपके लिए मैं एक रफ पेज ले लेता हूँ ताकि आप लोग को दिक्कत ना हो। ये दस हज़ार, ये सात सौ, ये तीन सौ और इक्कीस, सबको जोड़ना है। एक, ये दो, सात तीन दस की जीरो, जीरो और एक हासिल, एक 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 तो एक ही रहेगा ना, एक ही रहेगा। ग्यारह हज़ार इक्कीस, ग्यारह हज़ार इक्कीस हो जाएगा। यहाँ पर दस हज़ार इक्कीस ही मैंने लिखा हूँ, मेरा मिस्टेक हो गया था, देखा। तो आपको भी गलती नहीं करना है, ध्यान थोड़ा देना है, ठीक है ना। बहुत ही आसान है, आप रफ पेज में जा करके ऐसे जोड़ लिया करो, नहीं तो डायरेक्ट जोड़ने में कहीं मिस्टेक हो जाएगा, आपका नंबर कट जाएगा। तो ऐसे जाइए रफ में कर लीजिएगा आप लोग भी, ठीक है। मैं जानता हूँ कि आप लोग ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है, बट सही से करो, ठीक है, मेरा कहना ये है। दूसरा देखो कितना आसान है, प्रश्न संख्या एक कहीं जैसा बन गया। अब दूसरा है पंचानवे गुना छियानवे, ठीक है, पंचानवे गुना छियानवे। अब इसको देखो कैसे बनाओगे, वो तो सौ से ज़्यादा था तो बना लिए थे। अब इसको क्या कर सकते हो, देखो यदि मैं पंचानवे है ना, पंचानवे को मैं सौ माइनस पाँच कर दे, कोई दिक्कत? कहोगे सर बिल्कुल दिक्कत नहीं, तो वैसा ही मैं करने वाला हूँ। सौ में से मैंने पाँच घटा दिया, और गुना है तो गुना, और सौ में से कितने घटा देंगे छियानवे जाएगा, चार, हो गया काम। अब इसको सिंपल गुना कर दो, सौ लेंगे दोनों से गुना, सौ माइनस चार हो गया, हो गया। माइनस पाँच लेंगे दोनों से गुना, सौ माइनस चार हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको करो, सौ को सौ से करेंगे तो एक पर चार जीरो, प्लस है माइनस है तो माइनस, सौ को चार से करेंगे चार सौ होगा, सौ को पाँच से करेंगे प्लस माइनस माइनस तो पाँच सौ हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस पंचाऊ का बीस हो गया। अब इनको करो, अब यहाँ ध्यान देना, ये देखो यहाँ पर हम रफ में आ जाएंगे। पहले दस हज़ार और बीस को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दस हज़ार बीस, ठीक है, और माइनस वाला के एक साथ जोड़ेंगे कितना हो जाएगा भाई, पाँच सौ और चार सौ नौ सौ, यानी दस हज़ार बीस में से नौ सौ को क्या करना होगा, घटाना होगा, ठीक है। क्यों भाई, क्योंकि प्लस वाला प्लस वाला एक साथ जोड़ लिए तो दस हज़ार बीस आया, अब माइनस वाला एक साथ जोड़ लिए तो नौ सौ आया। अब इसको क्या करना होगा, घटाना होगा, तो जीरो में से जीरो गया जीरो, दो में से जीरो जाएगा दो, यहाँ से गया दस, दस में से नौ जाएगा एक, ये नौ हो गया और ये तो खत्म हो गया। इक्यानवे सौ कितना आ गया, बीस, यहाँ पर लिखेंगे इक्यानवे सौ बीस, ये हमारा आंसर, ठीक है। तो जोड़ घटाव सही से करना होगा मेरे भाई, नहीं तो फिर बाद में बहुत पछताओगे, ठीक है।
ऐसा हो कि एग्जाम में करके आ गए, छोटा सा जोड़ और घटाव में गलती कर दिए, नंबर कट गया, आप रोने लग जाओगे। रोना नहीं है, ठीक है ना, होता है मिस्टेक, हो गया तो हो गया। 104 गुना छियानवे है, ठीक है, 104 गुना छियानवे है। अब इसको हम लोग क्या करेंगे भाई, Solution करेंगे। सबसे पहले 104 है ना, तो 100 माइनस चार कर सकते हैं, माइनस के प्लस प्लस और गुना छियानवे को क्या कर सकते हैं, 100 माइनस चार लिख सकते हैं। अब क्या करेंगे, अब गुना करो, गुना सबको आएगा ना, 100 को लेंगे दोनों से गुना करा देंगे, आ, 100 को मैंने लिया दोनों से गुना किया, 100 माइनस चार, ठीक है, प्लस चार को लेंगे दोनों से गुना, 100 माइनस चार, ठीक है। अब देखो 100 को 100 से करेंगे दस हज़ार, सौ को माइनस चार से करेंगे चार सौ, चार को सौ से करेंगे चार सौ, चार को चार से करेंगे सोलह, ठीक है। अब यहाँ देखो दस हज़ार और चार सौ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, प्लस वाला को जोड़ लेते हैं, दस हज़ार चार सौ जोड़ेंगे तो दस हज़ार चार सौ आ गया, ये माइनस वाला जोड़ेंगे तो चार सौ सोलह, चार सौ सोलह हो जाएगा। अब इसको घटाएंगे, ठीक है, दस हज़ार चार सौ में से चार सौ सोलह को घटाएंगे, दस हज़ार चार सौ में से चार सौ सोलह को घटाएंगे, ये दस हो गया, दस में से छः जाएगा चार, ये नौ हो गया, नौ में से एक जाएगा आठ, ये कितना तेरह, तेरह में से नौ जाए चार जाएगा तो तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, सॉरी चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, ये नौ आ जाएगा और यहाँ से ख़त्म। ख़त्म नहीं नहीं, ये दस में से हासिल दिया था ना, ये तो नौ, निन्यानवे, निन्यानवे सौ चौरासी, निन्यानवे सौ चौरासी, चौरासी ना, निन्यानवे सौ चौरासी, ये हमारा आंसर हो गया। सही से घटाओगे आंसर आएगा ही। मैं एक बार ऐसे आंसर चेक कर लेता हूँ, क्या पता आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। थोड़ा मिला लेते हैं, अपने किताब में भी मिला लीजिएगा, ठीक है, उसमें क्या है बड़ी बात। मेरे में शो ही नहीं कर रहा है, मेरे में आंसर दे ही नहीं रहा है। क्यों नहीं दे रहा है भाई? इसलिए नहीं दे रहा है कि मतलब वो मतलब मिटिक गया है। कोई बात नहीं, आंसर सही है, सही से घटा लेना, कहीं मिस्टेक होता आप लोग सुधार कर लेना, इसमें कोई बड़ी बात थोड़ी है। मेन तो ये चीज़ था ना, जोड़ घटाव तो आप लोग का आता ही है। तो प्रश्न संख्या दो भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब प्रश्न संख्या मैं तीन को सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है, बहुत ही आसान है। प्रश्न संख्या तीन है कि उपयुक्त सौर समीकरण प्रयोग करके निम्नलिखित का गुणनखंड कीजिए। देखिए इसका गुणनखंड करना है। गुणनखंड आप दो तरीका से कर सकते हैं। आ, यहाँ पर जो गुणनखंड करना है, पहले जो आपने गुणनखंड पढ़ा था ना, उसके हिसाब से गुणनखंड नहीं करना है, बहुत ही आसान है। बस आप इसके लिए एक फार्मूला याद कर लीजिए। कौन है फार्मूला भाई? ए प्लस बी का होल स्क्वायर। पता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला? पता तो होगा। A square plus Two a b plus b square, ठीक है। देखो तो इसी फार्मूला पर दिया है कि नहीं दिया है? दिया है। तो मैं क्या करता हूँ, इनको इसी पर तोड़ दूंगा, काम हो जाएगा। बहुत ही आसान है, ध्यान से देखो। सबसे पहले क्या करेंगे भाई, ये नाइन एक्स स्क्वायर है, रफ में थोड़ा समझना, रफ में जितना समझोगे उतना काम में आएगा। अब मान लो कि नाइन एक्स स्क्वायर है तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, यदि मेरा मन है कि तीन एक्स के पावर दो कर दूँ, क्योंकि हम इस फार्मूला पर तोड़ना चाह रहा हूँ। नाइन एक्स स्क्वायर के बदले थ्री एक्स के पावर दो कर दिया, जब इसको गुना करेंगे तितली का नौ एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, तीन एक्स स्क्वायर लिख सकता हूँ, ठीक है। प्लस अब मेरा मन है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर पर करेंगे, क्यों भाई, क्योंकि सब प्लस में है तो फिर ए प्लस बी के होल स्क्वायर पे हो सकता है। तो इसीलिए मैंने देखो क्या किया, नाइन एक्स स्क्वायर को थ्री एक्स स्क्वायर के रूप में चेंज कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर सिक्स एक्स वाई है तो इस फार्मूला पर तोड़ने के लिए मैं क्या करता हूँ, टू रख ले लेता हूँ। ए का मान यही होगा थ्री एक्स। अब बी का मान क्या रखें कि हमारा सिक्स एक्स वाई आ जाए, सोचो यहाँ पर बी का मान क्या रखा जाए कि सिक्स एक्स वाई आ जाए। तो मान लो कि हमारा तीन एक्स ले और तीन एक्स ले और दो से करेंगे छः एक्स हो गया, हमें वाई की भी जरूरत है तो क्या कर देंगे, बी का मान वाई रख दिया। प्लस अब फार्मूला में बी स्क्वायर होता है तो बी का मान क्या हमने रखा था, वाई, तो वाई का स्क्वायर हो गया। नहीं समझ में आया ना, एक बार फिर से समझो, समझ में आ जाएगा। देखो जब nine x square plus six x y plus y square है, सब प्लस में है, तो क्या कर देंगे, ए प्लस बी के होल स्क्वायर में चेंज कर देंगे। किस में चेंज कर देंगे, ए प्लस बी के होल स्क्वायर में। तो ये होता है a square plus two a b plus b square. यहाँ पर नाइन एक्स स्क्वायर था तो उसको मैंने क्या लिख दिया, थ्री एक्स का स्क्वायर, क्योंकि इसको जब गुना करेंगे तो ये वाला चीज़ आ जाएगा। अब फार्मूला होता है ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर के रूप में मैंने कर दिया। अब होता है प्लस टू ए बी, तो टू का टू फार्मूला में होता है, ए का मान आपने क्या रखा था, थ्री एक्स, तो मैंने थ्री एक्स रखा। अब बी का मान जरूरत है, ऐसा बी का मान रखना है कि जब सबको गुना किया जाएगा तो इसके बराबर हो जाए। तो टू ए का मान तो पहले से आ गया, बी का मान मैंने वाई रख दिया। अब इसको गुना करो, तीन दूना छः, एक्स वाई से करेंगे छः एक्स वाई, तो यदि मैंने बी का मान वाई रखा तो छः एक्स वाई आ गया। अब प्लस बी स्क्वायर होता है तो बी का मान यहाँ पर क्या रखना होगा, वाई स्क्वायर, तो वाई का स्क्वायर मैंने जैसे किया तो ये वाला चीज़ आ गया। आप प्रैक्टिस करोगे तभी क्वेश्चन समझ में आएगा, और इसका बहुत ही आगे भी जरूरत है, दसवीं में भी और बारहवीं में भी, इसलिए इसको ध्यान से आपको पढ़ना होगा, समझना होगा, ठीक है। चलिए तो ये बात समझ में आई। एक सेकेंड मेथड भी बता देंगे जो आप लोगों को बहुत ही आसान होगा, मैं इसको बनाने के बाद वो बता दूंगा, ठीक है, ताकि दोनों मेथड से पता रहेगा तो आप लोगों को बातें ज़्यादा समझ में आएगी, ठीक है। चलिए तो इतना हो गया। अब देखो ए का मान थ्री एक्स है, ए का मान मैंने थ्री एक्स रख लिया, बी का मान क्या रखा था भाई, क्या रखा था भाई, वाई, तो वाई रख दिया। अब मैं दोनों का क्या कर देता हूँ, स्क्वायर। क्यों? क्योंकि जब मैं A square plus two B plus B square x के बदले ये लिख सकता हूँ तो इसके बदले ये भी लिखा हूँ, क्योंकि ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला ये होता है। यदि ये पहले से दिया गया है तो इसके बदले मैं ये लिख सकता हूँ ना, लिख सकता हूँ। तो ये पहले से दिया गया है तो ए का मान मैंने लिख दिया, बी का मान लिख दिया, इसका स्क्वायर कर दूंगा, तो स्क्वायर कर दूंगा तो क्या होगा भाई, आ गया। समझ गए? मतलब मैंने जो अभी लैंग्वेज बोला है ना उसको मतलब नजर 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 अंदाज कर देना, ठीक है ना। कभी कभी थोड़ा सा मैं तोतला बोल देता हूँ, ठीक है, उसके लिए सॉरी। तो ये बात हो गई, ठीक है, समझ में आया बात आप लोग को? समझना है, मेरे तोतले आवाज़ पर नहीं जाना है, ठीक है। तो मैं ये बताना चाह रहा हूँ यदि मान लो A square plus two B plus B square के बदले ये लिख सकता हूँ, तो यहाँ पर इसके बदले ए और बी का मान लिख करके उसका स्क्वायर कर दूँ तो काम हो जाएगा क्या? हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जब इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ोगे तो ये वाला चीज़ आ जाएगा, जब इसको तोड़ोगे तो ये वाला आ जाएगा। आपको क्या करना था, गुणनखंड, ये गुणनखंड हो गया। इसका एक सेकेंड मेथड देख लो, हो सकता है आप लोगों को जो आसान लगे उसी मेथड से बनाइएगा, ठीक है। Nine x square plus six x y plus y square, ठीक है। देखो आप सेकेंड मेथड ये है कि आप लोग पहले यहाँ समझिए, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला आप लोग पढ़े होंगे, A square plus two A B plus B square पढ़े हैं ना। कहीं कहीं आप किताब में देखे होंगे कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर का formula A square plus B square plus two A B, ये भी होता है। तो आप टू ए बी बीच में लिखो चाहे अंत में लिखो, बात एक ही है। तो दो फार्मूला होता है, नहीं एक ही होता है, इसको लिखने का अलग अलग अंदाज होता है अपना, ठीक है। ये भी सही है, ये भी सही है। यदि इस फार्मूला पर इसको तोड़ोगे तो बहुत ही आसान हो जाएगा। कैसे? देखो हमें इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ना है ना, तो मैं क्या करता हूँ, नाइन एक्स को मतलब ए के बदले नाइन एक्स स्क्वायर के बदले मैं थ्री एक्स कर लिया, क्योंकि थ्री एक्स का स्क्वायर करेंगे नाइन एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। प्लस अब भाई बी स्क्वायर, बी स्क्वायर तो यहाँ है नहीं, तो मैं क्या करता हूँ पहले क्वेश्चन को चेंज करूंगा। Nine x square six x y plus y square है ना, मतलब इस टाइप का क्वेश्चन दिया गया है, तो इसके बदले ना लिख करके मैं इसके बदले कर देता हूँ। मैं चेंज कर सकता हूँ क्योंकि प्लस में है तो किसी को भी कहीं लिख सकते हो। मैंने क्या किया, नाइन एक्स स्क्वायर और इसको पहले कर दिया वाई स्क्वायर और उसके बाद मैंने इसको लिख दिया, कोई दिक्कत? प्लस में तो इधर उधर लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब मैं इस फार्मूला पर चेंज करना चाह रहा हूँ तो नाइन एक्स स्क्वायर के बदले थ्री एक्स का स्क्वायर कर दिए, वाई स्क्वायर के बदले क्या लिख सकते हैं, वाई का स्क्वायर लिख सकते हैं। प्लस अब देखो टू ए बी होता है तो टू का टू, ए का मान क्या है थ्री एक्स और बी का मान वाई, वाई। अब इसको गुना करो ना, सिक्स एक्स वाई आ जाएगा।
यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आपको बातें सोचना पड़ रहा था, लेकिन यहाँ पर कोई सोचना नहीं है, बहुत ही आसान है। दूसरा प्रश्न बनाएंगे अपने आप आप लोग को आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ए का मान थ्री एक्स हो गया, बी का मान वाई हो गया, तो थ्री एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर मैंने कर दिया, आंसर हो गया। समझ में आया नहीं आया? एक बार फिर से समझो, मैं दोबारा फिर बताऊंगा भाई, जब तक समझ में नहीं आएगा ना तब तक मैं बताते रहूंगा आप लोगों को। क्वेश्चन है nine x square plus six x y और प्लस वाई स्क्वायर है ना, यही प्रश्न है ना। तो मैं क्या इसको करना चाहा कि इसको ए सब प्लस में है तो मैंने ए प्लस बी के होल स्क्वायर में इसको करना चाह रहा हूँ। तो ये होता है फार्मूला। गुणनखंड करना होगा तो यही वाला लगाइएगा, ये लगाइएगा तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन में पड़ जाएंगे, पहला मेथड खोजना पड़ेगा, लेकिन सेकंड मेथड के लिए ये वाला फार्मूला लगाइएगा, बहुत ही आसान हो जाएगा। तो फार्मूला क्या है भाई, यहाँ पर हम लिख लेंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला, इसको गुणनखंड करना है तो a square plus b square plus two a b का फार्मूला लगाना होगा। तो पहले इसको सेपरेट करेंगे क्योंकि टू ए बी बीच में आ गया, इसको हम लास्ट में लिखना चाह रहे हैं। तो मैं क्या करूँगा भाई, लिखूंगा Solution, पहले इसको चेंज करूँगा नाइन एक्स स्क्वायर, उसके बाद बी वाला पार्ट आना चाहिए वाई स्क्वायर, और टू ए बी वाला लास्ट में आना चाहिए, ठीक है। अब क्या करेंगे, इनको मैं लिख सकता हूँ थ्री एक्स का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ, वाई स्क्वायर है तो वाई का स्क्वायर लिख सकता हूँ, फिर वाई स्क्वायर आ जाएगा। अब देखो टू ए बी होता है तो टू तो फॉर्मूला में होता है, ए का मान क्या है थ्री एक्स, बी का मान क्या है वाई, इसको गुना करोगे ये वाला पार्ट आ जाएगा। अब देखो ए का मान थ्री एक्स, बी का मान वाई, इनको स्क्वायर कर दो, जब इसको तोड़ोगे तो ये वाला आएगा, इसको तोड़ोगे ये वाला आएगा, इसको तोड़ोगे ये वाला आएगा, हो गया गुणनखंड। गुणनखंड का मतलब क्या होता है, उसको सेपरेट करके छोटा कर देना, ठीक है। चलो अब समझ में आ गया होगा आप लोग को। तो सेकेंड मेथड से ही सारे क्वेश्चन कराएंगे। दूसरा देखिए क्या है आपका question, four y square minus four y plus one है। देखो ये क्वेश्चन है। तो सबसे पहले तो ये माइनस में है तो समझ जाओ कि हमारा जो क्वेश्चन बनने वाला है वो कौन सा फार्मूला यूज होगा भाई, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। क्या होता है, a square plus b square minus two a b होता है, ठीक है। तो देखो तो माइनस बीच में आ गया, इसको लास्ट में करना होगा तो पहले सेपरेट करेंगे, पहले सेपरेट करेंगे। फोर वाई स्क्वायर प्लस वाला को पहले लिख दो, माइनस वाला को बाद में, समझ में आया। अब चलो फोर वाई स्क्वायर को मैं दो वाई का स्क्वायर लिख सकता हूँ क्या, क्यों गुना करेंगे चार वाई स्क्वायर आएगा। एक के एक है ना तो एक के बदले एक स्क्वायर कर दिया, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि एक का स्क्वायर एक ही आएगा। माइनस अब टू ए बी होता है तो टू का टू, ए का मान टू वाई और बी का मान एक, इसको गुना करोगे ना फोर वाई आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, आएगा। अब चलो अब ए हो गया और ए बी हो गया तो टू वाई माइनस लगा है ना, यहाँ पर माइनस है तो माइनस हो जाएगा टू वाई माइनस वन का होल स्क्वायर। जब तोड़ोगे तो ये वाला आएगा, यहाँ प्लस था इसलिए प्लस लगा था, यहाँ माइनस है तो इसलिए माइनस का फॉर्मूला लगेगा ये वाला। समझ में आया, कितना आसान है, अब तो समझ में आ गया होगा ना, आया कि नहीं आया पहले बताओ मेरे को। चलो आ गया होगा। तीसरा देखो, X square x square minus y square बटे हंड्रेड यानी सौ है, ठीक है। तो इसके लिए आप लोग एक फार्मूला पढ़े होंगे, कौन सा फार्मूला भाई, कि A square minus B square का क्या होता है, एक प्लस में होता है और एक माइनस में होता है, पढ़े हो ना। तो यहाँ पर मैं देखो क्या करता हूँ, एक्स स्क्वायर है ना, तो मैंने एक्स का स्क्वायर कर दिया, एक्स स्क्वायर आएगा। वाई स्क्वायर बटा हंड्रेड है, तो यदि मैं वाई बटा दस कर दूं और इसका स्क्वायर, वाई का स्क्वायर करेंगे वाई स्क्वायर, दस का स्क्वायर करेंगे सौ, मैं ऐसा लिख सकता हूँ ना, बिल्कुल। अब देखो तो इसको ए मान लो, इसको बी, तो A square minus B square मतलब एक प्लस में एक माइनस में। तो एक बार आप इसको प्लस में लिख लो, एक्स बटे एक्स प्लस वाई बटे दस और एक बार एक्स माइनस वाई बटे दस, ये देखो प्लस और एक माइनस में, यही गुणनखंड तो करना था, हो गया। कितना आसान है, आप खुद सोच सकते हो, ठीक है। बहुत ही आसान प्रश्न है, यदि ध्यान से बनाओगे तो कभी भूल नहीं पाओगे, ठीक है। तो प्रश्न संख्या तीन जो था हमारा कंप्लीट हो गया। अब मैं प्रश्न संख्या चार को देखता हूँ। प्रश्न संख्या चार है कि उपयुक्त सौर समीकरणों का प्रयोग करके निम्नलिखित में से प्रत्येक का प्रसार कीजिए। प्रसार मतलब इसको आगे बढ़ाना है, ठीक है। तो x plus two y plus four z का होल स्क्वायर है, तो पता है यहाँ पर कौन सा फार्मूला लगेगा, ध्यान से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर बस आप एक फार्मूला याद रख लीजिए, इनको ए मान लीजिए, इनको बी और इनको सी। ए बन गया A plus B plus C का होल स्क्वायर। इसका फार्मूला होता है ए प्लस बी का, A plus B plus C का होल स्क्वायर का A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. ये फार्मूला होता है हमारा, ठीक है। ये फार्मूला बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है, एक बार ध्यान से पढ़ लोगे तो याद हो जाता है, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसी फार्मूला पर इसको क्या करना होगा, प्रसार करना होगा, ठीक है। ये फार्मूला लिख करके बस उसको प्रसार कर देना है। तो ये ए है, ये बी है और ये क्या है, सी है। तो मैं इसको प्रसार करता हूँ, ए का मान एक्स है तो एक्स का स्क्वायर कर दिया, प्लस बी का मान टू वाई है तो टू वाई का स्क्वायर हो गया, प्लस सी का मान क्या है, फोर जेड है ना, तो फोर जेड का स्क्वायर हो गया, ठीक है। प्लस टू ए बी, तो टू ए का मान एक्स है और बी का मान टू वाई है। बस फार्मूला पर करते जाना है, टू का टू, बी का मान टू वाई है और सी का मान फोर जेड है, इसको कोष्ठ में रखो, ठीक है। टू सी है तो टू का टू, सी का मान क्या है, फोर जेड और ए का मान है एक्स, ये मैंने कर लिया।
अब देखो x का स्क्वायर करेंगे, टू वाई का स्क्वायर करेंगे तो फोर वाई स्क्वायर हो गया, प्लस चार जेड का स्क्वायर करेंगे सोलह जेड स्क्वायर हो गया, प्लस इनको करेंगे दो और दो से करेंगे चार और एक्स वाई है तो चार एक्स वाई हो गया, प्लस दो दूनी के चार, चार चौका सोलह वाई जेड हो गया, प्लस दो चौका आठ, आठ और एक्स जेड से करेंगे आठ एक्स जेड हो गया। ये देखो हमारा आंसर भी हो गया। ये बहुत ही आसान है, बस आपको इसी फार्मूला पर इसको कन्वर्ट कर देना है, आपका आंसर आते जाएगा। तो क्या आप लोग बना लोगे सारे क्वेश्चन? ऐसा बात नहीं है, सारे क्वेश्चन हम कराएंगे क्योंकि फर्स्ट टाइम है तो मैं सारे क्वेश्चन को एक बार करा देता हूँ, उसके बाद आप लोग करिएगा। हाँ, यदि आपको आ गया तो अपने वीडियो को रोकिए और खुद से बनाना सीखिए। बना देंगे तो सही है, नहीं बनेगा कोई बात नहीं, हम तो है ना। दूसरा है कि two x minus y plus z का स्क्वायर। अब आपको अगर सर जी ये तो प्लस था माइनस आ गया, मेरे से तो बनेगा ही नहीं, कोई बात नहीं, हम हैं इसके लिए। अब माइनस आ गया तो माइनस का भी एक फार्मूला होता है, a minus b plus c का होल स्क्वायर का, लेकिन मैं आपको उतना कन्फ्यूजन में नहीं डालने वाला। क्यों भाई? क्योंकि सिर्फ एक ही फार्मूला पढ़ा करके आपको सारे क्वेश्चन कराना सिखा देंगे। देखो बस आप एक फार्मूला एक बार लिख लो, a plus b plus c का whole square, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a. ठीक है, ये होता है फार्मूला। ए का मान टू एक्स है, जहां बी आएगा माइनस वाई ले लेना बस, सी का मान जेड लेना, बस इतना ही तो फर्क है। क्या करेंगे, ए का मान है टू एक्स तो टू एक्स का स्क्वायर प्लस बी का मान है माइनस वाई तो माइनस वाई का स्क्वायर प्लस सी का मान है जेड तो जेड का स्क्वायर प्लस टू ए का मान टू एक्स और बी का मान minus y plus two b c होता है तो बी का मान है माइनस वाई और सी का मान है जेड प्लस टू सी होता है तो जेड और ए का मान एक्स। सही से गुना कर दो, आंसर आ जाएगा। टू एक्स का स्क्वायर करेंगे फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस वाई का स्क्वायर करेंगे तो प्लस वाई स्क्वायर हो जाएगा, जेड का स्क्वायर करेंगे जेड स्क्वायर, इनको करो प्लस और माइनस, ये माइनस हो गया, दो दूनी का चार, एक्स वाई से करेंगे तो चार एक्स वाई होगा, ये माइनस प्लस माइनस हो गया, दो से वाई जेड से करेंगे दो वाई जेड, ये प्लस है, दो दूनी के चार, जेड एक्स का हो चाहे एक्स जेड का हो, बात एक ही है, गुना में है तो आप आगे पीछे लिख सकते हो, जेड एक्स कोई लिखता है कोई एक्स जेड लिखता है तो उससे कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि गुना में है तो कहीं भी लिख सकते हो आगे या पीछे। तो ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। बस कितना आसान है आप खुद सोच सकते हो। तीसरा देखो, तीसरा है minus two x plus three y plus two z का होल स्क्वायर। ठीक है, अब इस प्रश्न को बनाना है, बहुत ही आसान है। सबसे पहले हम वही फॉर्मूला लिखेंगे, a plus b plus c का होल स्क्वायर का। ये हो जाएगा a square plus b square plus c square two a b two b c two c a. ठीक है, अब इस फॉर्मूला को हम क्या करते हैं, आ, इसी फॉर्मूला पर इस क्वेश्चन को लिखते हैं। ए का मान है माइनस टू एक्स, बी का तीन वाई और सी का टू जेड है। तो ए का मान माइनस टू एक्स का whole square plus b, b का मान तीन वाई का स्क्वायर, सी का मान टू जेड का स्क्वायर प्लस टू ए का मान माइनस टू एक्स, बी का मान तीन y plus two b c, b का मान बी का मान है तीन वाई और सी का मान है two z plus two c का मान है टू जेड और ए का मान है टू माइनस टू एक्स। ठीक है, यहाँ से टू एक्स का स्क्वायर करेंगे फोर एक्स स्क्वायर, तीन वाई का स्क्वायर करेंगे nine y nine y square, two z का स्क्वायर करेंगे फोर जेड स्क्वायर, प्लस और माइनस माइनस, दो दूनी का चार, चार तीन बारह, एक्स वाई, इनको करेंगे दो तीन छः, छः दूनी बारह, वाई जेड, प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा, दो दूनी के चार, चार दूनी आठ, आठ जेड एक्स हो जाएगा। ये हमारा आंसर। ठीक है, प्रश्न संख्या तीन भी कंप्लीट हो गया। अब मैं चार को देखता हूँ। चार हमारा क्या प्रश्न है, चार नंबर है कि थ्री ए माइनस सात बी माइनस सी का स्क्वायर। इसके लिए भी अलग कोई फार्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस a plus b plus c का होल स्क्वायर का फार्मूला लगा दो और बना दो। क्या होता है, a square plus b square plus c square two a b two b c two c a. यहाँ से देखो ए का मान है थ्री ए का स्क्वायर प्लस बी का मान है माइनस सात बी का स्क्वायर, सी का मान है माइनस सी का स्क्वायर। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं किसी को, सबको दिख रहा है ना। थोड़ा सा आगे पेज बढ़ा लेते हैं।
प्लस टू ए का मान थ्री ए बी का मान माइनस सात बी प्लस टू बी का मान माइनस सात बी और सी का मान minus C plus two C का मान माइनस सी और ए का मान थ्री ए। अब इसको गुना कर दो, तीन ए का स्क्वायर करेंगे nine A square plus minus सात बी का स्क्वायर करेंगे सात सात उनचास, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस उनचास बी स्क्वायर, माइनस सी का स्क्वायर करेंगे प्लस सी स्क्वायर होगा, प्लस और माइनस ये माइनस, तीन दूना छः, छः सात बयालीस ए बी हो जाएगा, माइनस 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 प्लस और प्लस प्लस होगा, सात दूनी चौदह बी सी हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस तीन दूना छः, सी ए कहो चाहे ए सी कहो बात एक ही है। ये हमारा आंसर। तो प्रश्न संख्या जो तीन चार था वो भी कंप्लीट हो गया और पेज खत्म हो गया। तो मैं आगे बढ़ता हूँ पाँच नंबर के लिए। पाँच नंबर क्या है प्रश्न हमारा? पाँच नंबर है कि माइनस टू एक्स प्लस पाँच वाई माइनस थ्री जेड का स्क्वायर। ठीक है, आइए इस प्रश्न को बनाता हूँ। सबसे पहले फार्मूला अपना लिखेंगे A plus B plus C का होल स्क्वायर का। ये होता है A square B square C square two A B two B C two C A. ठीक है, ये हमारा फार्मूला होता है। अब यहाँ से देखो ए का मान क्या रखेंगे, माइनस टू एक्स का स्क्वायर, बी का मान पाँच वाई का स्क्वायर प्लस सी का माइनस थ्री जेड का स्क्वायर प्लस टू ए का मान माइनस टू एक्स, बी का मान पाँच वाई प्लस टू बी का मान पाँच वाई और सी का मान minus three Z plus two C का मान माइनस थ्री जेड और ए का मान माइनस टू एक्स। ठीक है, अब इनको गुना करेंगे, दो का स्क्वायर करेंगे चार एक्स स्क्वायर हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर करेंगे पच्चीस वाई स्क्वायर हो जाएगा, माइनस तीन का स्क्वायर करेंगे नौ जेड स्क्वायर होगा, प्लस और माइनस माइनस दो दूनी के चार, चार पाँचे बीस एक्स वाई हो गया, माइनस प्लस माइनस पाँच दूनी दस, दस तीन तीस वाई जेड हो गया, माइनस माइनस प्लस तीन दूना छः, छः दूना बारह, जेड एक्स को चाहे एक्स जेड को बात एक ही है। ये हमारा आंसर। आई होप कि आप लोग को ये पाँच नंबर भी कंप्लीट हो गया होगा। छः नंबर में बच्चे का कन्फ्यूजन होते रहता है, मैं अक्सर देखता रहता हूँ। एक क्वेश्चन है कि एक बटा चार ए माइनस एक बटा दो बी और प्लस एक का होल स्क्वायर। तो इस क्वेश्चन को देख करके घबराना तो बिल्कुल नहीं है, बहुत ही आसान है, आप ध्यान से देखो, ठीक है, बहुत ही आसान है। सबसे पहले फार्मूला लिखो, A plus B plus C का होल स्क्वायर क्या होता है, A square B square C square plus two A B two B C two C A, ठीक है। यहाँ से ए का मान क्या है, एक बटा चार, तो एक बटा चार ए का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस बी का मान है माइनस एक बटा दो बी का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस सी का मान है एक, तो एक का स्क्वायर। बस जो ए का मान है उसको लिखते चलेंगे, बस कुछ नहीं करना इसमें चेंजिंग। टू ए का मान एक बटा चार ए है और बी का मान माइनस एक बटा दो बी है, हो गया। Plus two B C, B का मान है माइनस एक बटा दो बी है ना बी, और सी का मान है एक, प्लस टू सी, सी का मान है एक और ए का मान है एक बटा चार ए, हो गया। अब चलो इसको गुना करा देंगे, जो कटने वाला कटा देंगे, इसको दो से दो बार में कटा देंगे, दो दूनी के चार, ये दो दो हमारा पूरा कट गया। अब ये देखो ये दो और ये दो भी कट गया, और कोई कटेगा नहीं कटेगा। एक का स्क्वायर करेंगे एक होगा, चार का स्क्वायर करेंगे सोलह होगा, और एक का स्क्वायर करेंगे ए स्क्वायर होगा, मतलब एक बटा चार ए का स्क्वायर करेंगे एक बटा सोलह ए स्क्वायर हो जाएगा, प्लस माइनस तो प्लस बन गया एक, और दो का स्क्वायर करेंगे चार, और बी का स्क्वायर करेंगे तो बी स्क्वायर, एक का स्क्वायर करेंगे एक। यहाँ ध्यान से देखो ये प्लस और ये माइनस है तो माइनस तो होगा, यहाँ एक बटा चार है और यहाँ बी है तो कितना हो जाएगा एक बटा चार ए बी हो जाएगा, ठीक है। ये माइनस है प्लस है तो क्या होगा माइनस, तो यहाँ पर बी बच गया और यहाँ पर एक, तो बी हो जाएगा, और ये दो दो कट गया, वन और ए से करेंगे तो प्लस ए हो जाएगा। ए हमारा आंसर। इस आंसर को एक बार हम मैच करा के देखते हैं आ रहा है कि नहीं आ रहा है। थोड़ा सा थोड़ा अलग टाइप का क्वेश्चन का आंसर आया है, ये कोई नहीं, इसको देख लेते हैं, हंड्रेड परसेंट सही होगा, मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ। हाँ गलती हो गया, क्योंकि दो को चार बार घटाया तो दो है ना, क्योंकि दो नीचे बच गया था ना मेरा, इस दो को लिखना होगा। बाकी देखता हूँ, माइनस बी ए बी बटा फोर, बिल्कुल यहाँ भी सही है, यहाँ भी सही है, यहाँ भी सही है, सब सही है, ठीक है।
हाँ, आप लोग कहेंगे कि सर जी जो क्वेश्चन का जो आंसर आया ना ऐसे आया है ए स्क्वायर बटा सोलह, तो देखो एक बटा सोलह ए स्क्वायर कहो चाहे ए स्क्वायर बटा सोलह कहो, बात एक ही है। एक बटा देखो ऊपर ऊपर क्या होता है गुना, तो वन और ए स्क्वायर से करोगे तो ए स्क्वायर ही आएगा। तो आप ऐसे लिखो चाहे ऐसे लिखो, बात एक ही है। यहाँ बी स्क्वायर बटा फोर लिखो या एक बटा चार बी स्क्वायर लिखो, बात एक ही है। अब एक बटा चार ए बी लिखो चाहे ए बी बटा चार लिखो, बात एक ही है। ये सब आप समझो, बच्चे नहीं हो, ठीक है। तो प्रश्न संख्या कौन सा था भाई, चार नंबर कंप्लीट हो गया। अब हम लोग पाँच नंबर देखते हैं। आइए अब देखिए प्रश्न संख्या पाँच है, गुणनखंड कीजिए। ये हमारा क्वेश्चन है। आप गुणनखंड कैसे करेंगे? तो आपने अभी जो प्रश्न संख्या चार किया है ना, वो एक गुणनखंड में दिया था और उसको तोड़ करके हम लोग उसको प्रसार किए थे, मतलब उसको फैलाए थे। अभी पहले से प्रसार किया हुआ है, इसको गुणनखंड के रूप में कर देना है, समझ रहे हो। तो आइए मैं उसको कैसे कर सकता हूँ, बहुत ही आसान है। पहले ना आप लोग को प्रश्न संख्या चार के बारे में थोड़ा बहुत समझा देते हैं। देखो चार नंबर पहले से गुणनखंड किया हुआ था, इसको हम लोग क्या किए थे, प्रसार किए थे। देखो ये वाला, अब प्रश्न संख्या पाँच में प्रसार किया हुआ है, अब आपको इसमें लाना है। तो देखो जब आपको गुणनखंड में पहले से था और प्रसार करना था तो ये फार्मूला का यूज किए थे। अब पहले से प्रसार है तो उसके लिए भी इसी फार्मूला को यूज करेंगे, उसके बाद गुणनखंड हो जाएगा। समझ गए ना। आइए पहले मैं उस फार्मूला को लिखता हूँ कि हमारा होता है a plus B plus C का होल स्क्वायर का formula A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ए का मान क्या लोगे कि फोर एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो यदि मैं टू एक्स ले लेता हूँ, टू एक्स ले लेता हूँ और इसका स्क्वायर कर दूंगा तो फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ बी स्क्वायर है, तो बी का मान nine square nine y square है, तो मैं क्या रखूँ, बी का मान कि नाइन वाई स्क्वायर आ जाए, तो थ्री वाई स्क्वायर कर देंगे ना, थ्री वाई का स्क्वायर तो नाइन वाई स्क्वायर आ जाएगा। अब सोलह है ना, सोलह के बदले क्या लिख दूँ, फोर जेड का स्क्वायर आ जाएगा, आ जाएगा ना, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर आपको एक बात को ध्यान देना है, वो ध्यान क्या देना है भाई, थोड़ा गौर से ताकिएगा, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर माइनस आया है भाई, यहाँ पर देखो A B A B A B A B, तो देखो यहाँ पर ध्यान देना टू ए, देखो पहले यहाँ से देखो ए स्क्वायर हो गया, ए बी स्क्वायर हो गया, ए सी स्क्वायर हो गया, यहाँ से स्टार्ट होता है टू ए बी, तो ये प्लस है टू ए बी, लेकिन यहाँ पर माइनस में आ गया है ना, तो समझो कि यहाँ पर माइनस लाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि बी का और सी का देखो टू बी सी और टू सी ए, जब बी स्टार्ट हुआ तो माइनस, सी स्टार्ट हुआ तो माइनस, यानी हम समझ गए कि जो बी का मान होगा वो माइनस में होगा और सी का जो मान होगा वो माइनस में होगा। समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? नहीं समझ में आ रहा है ना?
नहीं आ रहा है समझ में? कोई बात नहीं है, आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाएंगे, आपको समझ में भी आएगा, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, आपको समझ में आएगा ही आएगा, इसके लिए बिल्कुल आप निश्चिंत रहिए। तो थोड़ा ध्यान देना यहाँ पर कि यहाँ पर देखो, यहाँ भी माइनस हो रहा है और यहाँ भी माइनस, तो इनमें c जो है ना दोनों में है, तो यदि मैं c का मान माइनस कर दूंगा ना तो दोनों को माइनस कर देगा। तो मैं क्या करता हूँ, c का मान को माइनस में कन्वर्ट कर दिया क्योंकि दोनों माइनस में है, ठीक है। अब आपको सर हमको समझ में नहीं आ रहा है, आएगा समझ में, पहले ध्यान से वीडियो को देखो, अंत तक देखो, प्रैक्टिस करने से आएगा। एक ही बार में सोचोगे सब हो जाए तो नहीं होता, धीरे धीरे सब आ जाएगा, मैं गारंटी के साथ ही बोल रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है। चलो तो A square B square C square कर दिया। सी का मान माइनस में क्यों किया भाई? क्योंकि लास्ट में सी सी देखो सी इसमें भी होता है, सी इसमें भी होता है। कैसे पता चला भाई? फॉर्मूला से, यहाँ भी सी यहाँ भी सी। यदि सी का मान माइनस में कर देंगे तो दोनों माइनस में हो जाएगा, तो मैंने सी का मान माइनस में कर लिया, समझ गए। अब चलिए प्लस टू, ए का मान क्या है भाई? टू एक्स, बी का मान थ्री वाई, प्लस टू ए का मान बी सी है ना, बी का मान थ्री वाई और सी का मान माइनस फोर जेड है, तो माइनस फोर जेड हो गया, ठीक है। प्लस टू सी का मान माइनस फोर जेड और ए का मान टू एक्स है, हो गया। अब देखो तो यहाँ से ध्यान से देखना, यदि मैं इसको तोड़ूंगा ये वाला आ जाएगा, करके देखो ना, करके देखो, इनको गुना करके देखो ये वाला आएगा, इसको गुना करके देखो ये वाला आएगा, इसको गुना करके देखो ये वाला जाएगा। तो मैं देखो इसके बदले ये लिख सकता हूँ, तो पूरे इसके बदले ए बी सी का स्क्वायर कर सकता हूँ, यानी ए का मान है टू एक्स, बी का मान है थ्री वाई और सी का मान है माइनस फोर जेड, इनका स्क्वायर कर दो और ये हमारा गुणनखंड इसका हो गया। बहुत ही सिंपल है, बस आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए, कहाँ पर माइनस लगा है उसके अकॉर्डिंग है ए बी सी में माइनस लगा दो, गुणनखंड हो जाएगा। आइए दूसरा प्रश्न देखिए ना, बहुत ही आसान लगेगा आप, आप लोगों को। अब क्या है दूसरा प्रश्न, अपने किताब में देखो, two x square, two x square plus y square plus eight z square है, ठीक है, minus minus two root two root two x y है plus four root two y z है और माइनस एट एक्स जेड है, ठीक है। पहले ध्यान से देखो, यहाँ पर भी माइनस है और यहाँ प्लस है ना, यहाँ प्लस है और यहाँ पर माइनस है, तो यहाँ पर आपको कुछ बातें को ध्यान देना होगा। सबसे पहले तो फार्मूला लिखो, a plus B plus C का होल स्क्वायर इसका फॉर्मूला होता है A square B square C square plus two A B plus two B C plus two C A. देखो तो यहाँ माइनस होने का रीजन क्या है भाई, यहाँ माइनस होने का रीजन यही है कि यहाँ पर आता है टू ए बी, यानी हमारा ए का जो मान होगा ना, ए का जो मान होगा, ए का बी का, बी का, बी का जो मान होगा वो किस में होगा, माइनस में होगा, तभी यहाँ पर माइनस हुआ है। यहाँ प्लस है तो प्लस क्यों हुआ भाई, क्योंकि बी का मान हमारा माइनस में था और सी का मान माइनस में था। देखो यहाँ प्लस क्यों हुआ, क्योंकि बी का मान माइनस में, पहले से मेरे को पता है कि बी का मान यहाँ पर माइनस हुआ है। और यहाँ प्लस क्यों हो गया, क्योंकि सी का भी मान किस में होगा, माइनस में। जब दो का माइनस में रहेगा तो अगला क्या मिलेगा, प्लस मिलेगा। तो बात आपको समझ में अभी नहीं आ रहा होगा, मैं क्वेश्चन को बनाता हूँ उसके बाद समझ में आएगा, ठीक है। चलो अब टू एक्स स्क्वायर है, इसको ए स्क्वायर के रूप में तोड़ना है। मैं क्या लिख सकता हूँ, तो मैं रूट टू एक्स के पावर दो लिख सकता हूँ। अब आपको सर कै, कैसी बात हुई, यहाँ दो है तो आप रूट टू क्यों लिख दिए, तो समझो पहले रूट टू का स्क्वायर करोगे ना तो रूट चार होता है, चार का वर्गमूल दो, तो दो के बदले क्या लिख सकता हूँ, रूट दो का स्क्वायर, तो दो के बदले रूट दो का एक्स स्क्वायर कर दिए, प्लस वाई है तो वाई का स्क्वायर कर देंगे, ठीक है, प्लस आठ है ना, आठ के बदले मैं क्या लिख सकता हूँ, आठ को जब आप रूट में तोड़ोगे ना, आठ को दो दूनी के चार, चार दूनी आठ, तो इसमें दो गुना दो गुना दो, तो दो को बाहर कर देंगे और एक रूट में बचेगा, तो दो रूट दो लिख सकता हूँ। मतलब आठ का जब गुणनखंड करोगे तो उसको दो रूट दो लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो, दो रूट दो। तो आठ के बदले मैंने क्या कर दिया, दो रूट दो लिख दिया, लिख दिया, और जेड है तो जेड का स्क्वायर कर दिया। अब आपको बात आ गई यहाँ पर कि किसको प्लस में रखे किसको माइनस में। तो यहाँ देखो यहाँ माइनस और यहाँ माइनस हो रहा है, यानी बी और सी को किस में रखना होगा, माइनस में। तो यहाँ पर बी को माइनस में कर दिया और सी को भी माइनस में कर दिया, ठीक है। अब चलो आगे बढ़ा दो, टू ए का मान क्या है, रूट टू, एक्स है तो एक्स, बी का मान क्या है, minus y, plus two B का मान क्या है भाई, माइनस वाई, और सी का मान क्या है, minus two root two Z, plus two C है, सी का मान क्या है, minus two root two Z, और ए का मान है रूट टू एक्स। अब इसको तोड़ोगे ना तो ये वाला चीज़ हमारा आ जाएगा। तो यहाँ से हमारा ए का मान क्या दिखा, रूट टू एक्स, बी का मान माइनस वाई और सी का मान minus two root two Z, इसका स्क्वायर कर दो, ये हमारा आंसर फाइनल। यदि आपको इसको ऐसे लिखना है, रूट टू एक्स प्लस और माइनस माइनस प्लस और minus minus two root two Z का स्क्वायर कर दो, हो गया।
बहुत ही आसान है, ध्यान से बनाओगे तो बहुत ही आसान है। बस आपको ये फॉर्मूला अच्छे से याद होना चाहिए, कब माइनस कब प्लस कौन सा मान होगा। जब तक आप दो तीन बार प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक नहीं होने वाला है। और यदि आपको नहीं समझ में आएगा इस तरह का क्वेश्चन, मैं इसके लिए अलग से भी कुछ अलग से क्वेश्चन लेकर के मैं बताने की जरूर कोशिश करूंगा, ताकि आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन ना रहे। गारंटी के साथ मैं बोल रहा हूँ, आप बस मेरे को व्हाट्सअप मैसेज करना कि सर मेरे को नहीं आया, मैं फिर से आपको बताने की जरूर कोशिश करूँगा। ठीक है, ठीक है। तो चलो प्रश्न संख्या पाँच तक हमारा कंप्लीट हो गया। जो भी डाउट दिक्कत आएगा आप जरूर मेरे को बता सकते हो, ठीक है ना। समझ में आया? जरूर बताना मेरे को, मैं जरूर आपको बताने की कोशिश करूंगा। और जिनको क्लास नौवीं का ऑल सब्जेक्ट पढ़ना है तो आप लोग सर से कॉल करके इसी नंबर पे बात कर सकते हो, या Carb academy ऐप डाउनलोड करिए जाके प्ले स्टोर से, वहाँ से आप लोग क्लास ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, मात्र चार सौ निन्यानवे में ऑल सब्जेक्ट पढ़ाया जा रहा है। जिनको ज्वाइन करना है ज्वाइन करिए, ऐप पर क्लास चल रही है और ऐसे तो मैं यूट्यूब पर पढ़ा ही रहा हूँ। तो प्रश्न संख्या छः का वीडियो देखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, जाकर वहाँ से आप लोग देख सकते हो।